आज इस वाक्त है मुहमनाबाद शहर में आप देख सकते के यहां पर इस वाक्त हम जो मौझूद है नूर खान अखड़ा में तिरंगा यहां पर लहराया जारा जो आजम मतिन कॉंसलर की ओर से और नूर खान अखड़े की नोजवानों की ओर से आज हम इंडियन न्यूस की त आज इस वाक्त है मुहमनाबाद शहर में आप देख सकते के यहां पर इस वाक्त हम जो मौझूद है नूर खान अखड़ा में जो आज़ाजी के 75 साल कंप्लिट होने के बाद में यहां पर 15 अगश्ट को बड़ी ही धूमदाम से 75 साल के यहां पर यहां पर तिरंगा यहां पर लहराया जारा जो आजम मतिन कांसलर के और से और नूर खान अखड़े की नौजवानों के और से यहां पर बड़ी ही धूमदाम से यह जो 75 साल के आज़ादी हां पर मनाई जा रही है और हम भी आपको यहीं कहेंगे इंडियन न्यूज गुमारी और से पठान सूफ्या साल की मुबारक बात देते हुए अल्ला से दुआ करेंगे कि तमाम मजभब के जो मानने वाले इस देश में हैं और सारे आज़ादी से इसी तरह जिंदेगी गुजारे आज हम इंडियन न्यूज की तरफ से सारे दर्शकों को जो इस चैनल पर देख रहे हैं उनको और सभी सारे हिंदुस्तानी भायों को आज़ादी की 75 सालगेरा पर सब को मुबारक बादी देते हैं और हम हर साल की तरह इस साल भी काफी दूमदाम से आजमतीन की ओर से और उनकी सारी टीम की ओर से मुबारक बादी देते हैं हर साल की तरह इस साल भी अच्छे बड़े पैमाने प और इस मवक्से पर हम ये भी ने बूल सकते हैं कि मारे ये आप बॉद्जाद अपने खुर्बानी दिये हैं हम उनका भी शुक्री आदा करते हैं। उनका एहले खान्दान का भी शुक्री आदा करते हैं अब वक्त अच्छा है कि हमारे लिए और सब सारे देशवाशों के लिए जो माज़े में लोग करना था अपना काम तो आज़ादी दिला कर गए हैं अब इस आज़ादी को बचा कर रखना हमारा काम है सुपको असलाम अलेकुम पहले मैं तो गयासोदिन साब का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूं कि हम उन्हों यहाँ पर आके विजिट करके देखे गयासोदिन साब हम तो यह पंद्रागश्ट बहुत धूम से बनाए हैं और हर साल के तरह इसी साल भी बनाए हम हमा इस्पोंसर बाइ क्यूपी हास्पिटल एक्सिडेंट ट्रॉमा सेट्जिकल अंड क्रिटिकल केर गुलबर्ग यस महभूब धाबावेज और नानवेज फैमिले रिस्टोरेंट मॉंबई टू हैदराबाद रोड एनने 65 नॉलेज पार्क है इसकूल के एजबी कॉलिनी नि पाइजर यलाइसी आफ इंडिया